नमस्ते किसान, मैं गणेश बोंडे आज फिर किसान पाठशाला का बैनर लेकर Bkisan स्मार्ट फार्मिंग की तरफ से आज हूँ महाराष्ट्र में जलगांव डिस्ट्रिक्ट में जामनेर करके गांव आता है, उसमें हिवरखेड़ा। यहाँ पर हमारे कुछ किसान मित्र हैं, उन्होंने कंद लगाया हुआ है और ऐसे मैं इधर मुलाकात के लिए आया था। तो Bkisan स्मार्ट फार्मिंग जो गाइडलाइन करता है, लाइन से लाइन <clears throat> पाँच फीट और पौधे से पौधे की दूरी सात फीट, ये यहाँ पे मुझे प्लॉट मिला और किसान भी मिले। किसान बहुत उत्सुक है, उन्होंने <laughs> टी शर्ट देखा, मुझे रुकाया, गाड़ी चला रहा था मैं, और उन्होंने प्लाट विजिट के लिए बोला कि सर मेरा एक बार प्लाट विजिट कर लीजिए। तो कुछ किसान मित्र भी यहाँ पे फटफट जमा हो गए और उन्होंने एक कंद लगाया हुआ है। आइए उनसे ही नाम वगैरह सुनते हैं। प्रीमियम प्लॉट बनाया हुआ है इन्होंने, मतलब बहुत सी जगह पे Bkisan को फॉलो कर रही है जनता, किसान, और बहुत अच्छा लगा मुझे। आइए मैं दिखाता हूँ। और कुछ किसान मित्र भी यहाँ पे उन्होंने बुला लिए हैं, कम से कम आधे घंटे से उन्होंने रोक के रखा है और उनके गांव के जो किसान हैं उनको भी बुला कर रखा है। प्रीमियम क्वालिटी के बंच आए हुए हैं, पूरा हंड्रेड फॉलो कर रहे हैं। कचरा मल्चिंग है, नाली है, यहाँ पे पाली बनाई हुई है और नाली है। प्रीमियम क्वालिटी के बंच है, ये कचरा वगैरह मल्चिंग करके रखी है। उनसे ही सुनते हैं उनका मनोगत। एक्चुअल फर्स्ट बार इनसे मेरी मुलाकात हुई है, इनसे ही सुनते हैं। बहुत से किसान मित्रों को यहाँ पे उन्होंने बुला कर रखा है, बहुत अच्छा लग रहा है। प्रीमियम क्वालिटी का बगीचा यहाँ पे बना कर रखा है। आइए, नमस्ते किसान। किसान मित्र बहुत से यहाँ पे जमा हो गए हैं। क्या हम किसानों की मदद कर सकते हैं? किसान खर्च ज़्यादा और उत्पादन ज़्यादा, तो किसान से ही सुनते हैं उनका मनोगत। आ, हम सीखना और सिखाना इसके ऊपर ही काम कर रहे हैं। ये यहाँ के किसान मित्र हैं। सर जी आपका नाम और एड्रेस बताइए।
प्रशांत श्रीराम पाटिल, हिवरखेड़ा, तालुका जामनेर, जिला जलगांव।
हम्म, अच्छा, आपका नाम भी नंबर भी बताएंगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि किसान मित्र कोई आपके एरिया के है जो आपका प्लॉट यहाँ पे देखना चाहिए, जो सत्तर तीस आपने यहाँ पे यूज़ किया हुआ है कि Bkisan स्मार्ट फार्मिंग का। एक्चुअल अपनी मुलाकात कैसे हुई? पहले से जानते हैं अपन एक दूसरे को?
नहीं, पिछले साल मिले थे एक बार, तो उसके बाद आज तो योगा योग हो गया कि जैसे मिल गया अपन साथ में।
हाँ, लेकिन मोटा मोटी अभी हम्म हम्म अच्छा, मैं कहाँ पे मिला आपको?
जामनेर में।
<laughs> अचानक मिला कि क्या पहले से बात हुई थी?
नहीं, अचानक ही मिला।
<laughs> हाँ हाँ, आपका मोबाइल नंबर देना चाहो तो किसान मित्र भाइयों के लिए मोबाइल नंबर दे सकते हो। और आपका हम्म हम्म
छियानवे तिहत्तर अट्ठावन छियानवे तिहत्तर ऐंशी अट्ठावन इक्यासी।
अच्छा अच्छा, ये खेती करने के बाद आपको कैसा मतलब अ, क्या महसूस हुआ है? मतलब पहले भी आपने खेती की हुई, अभी भी ये लगाया हुआ है, तो इसमें क्या खर्च आपका कम हुआ है और क्वालिटी आपको मिली है? ये पहले ये आपने लगाया हुआ जो पौधा है, ये पौधा है, कंद है, क्या है, ये आप बता दीजिए।
ये कन लगाया मैंने दस मार्च को।
अच्छा अच्छा
और खर्चा जो है वो एक पेड़ पे अभी तक चौबीस रुपये हो गए।
अच्छा, मतलब आप जो है वो किसान Bkisan स्मार्ट फार्मिंग के गाइडलाइन से ही आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन वीडियो देख देख कर
हाँ आगे चला है। हाँ वीडियो देख दे।
बहुत से किसान मित्र यहाँ पे आए हुए हैं। आइए ये भी देखते हैं अपने किसान मित्रों के कुछ अगर इससे रिलेटेड, केले से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं। बहुत से किसान मित्रों को आपने बुला कर रखा है, है ना। बाकी बगीचा वगैरह तो आपका एकदम बेटर है, एक्सलेंट है, है ना।
हाँ पाँच हज़ार।
नमस्ते सर, आपका भी नाम बताना चाहेंगे तो बता दीजिए। किसान मित्रों को क्या है, हम काम कर रहे हैं, किसान खर्च ज़्यादा, उत्पादन ज़्यादा, हम इस बात को लेकर ही आगे बढ़ने वाले हैं। बाकी चर्चा सत्र तो चालू ही रहेगा। कंद लगाया हुआ है, पाँच बाय सात जिगजैग पे है, कचरा मल्चिंग किया हुआ है, प्रीमियम क्वालिटी का। यहाँ पे इन्होंने मेरे हिसाब से बहुत अच्छा मैनेजमेंट किया हुआ है। थोड़ी बहुत जो दो चार गलतियाँ हैं वो मैं आपको बता दूंगा, वो आगे के लिए रन हो जाएगी, है ना। आपका भी नाम वगैरह बता दीजिए तो अच्छा रहेगा।
मेरा नाम प्रकाश बाजीराव पाटिल।
अपन ये यहाँ पे हिवरखेड़ा गांव में है, ठीक है। बहुत से किसान मित्र यहाँ पे आए हुए हैं। और ये जामनेर से है, इनका कृषि सेवा केंद्र है मेरे ख्याल से। आपका भी नाम बता दीजिए।
भीमराव पाटील श्रीराम फर्टिलायझर जामनेर.
अच्छा अच्छा, और दो तीन मित्र और हैं, आपका भी परिचय दे दीजिए।
अनिल शिंदे केकत निंभोरा खानदेश ॲग्रो एजन्सी.
अच्छा अच्छा, जामनेर से। मतलब ये सब अ, किसान मित्र अ, इनसे मिले हुए हैं, ये परिवार ही है हमारा। <laughs> आइए बंच वगैरह देखते हैं। ये यहाँ पे कचरा मल्चिंग किया हुआ है। यहाँ पे रूट वगैरह एकदम भुरभुरी मिट्टी है। अच्छा बंच मैनेजमेंट वगैरह करके रखा है। अभी काम चालू है। एक नॉर्मल मुलाकात हुई हमारी, उसके बाद में मैं यहाँ पे आया तो देखा कि किसान ने बहुत सा Bkisan की जो गाइडलाइन है उसको बहुत से अच्छे तरह से फॉलो करके रखा है। बंच मैनेजमेंट अभी चल रहा है इनका, स्प्रे शेड्यूल वगैरह भी अभी लेकर आए हैं। आज के दिन मतलब कृषि सेवा केंद्र पे ही मैं बैठा था तो वहीं पे हमारी मुलाकात हुई। बहुत अच्छा लग रहा है कि बहुत से किसान Bkisan को फॉलो कर रहे हैं। और हमारी खुद की कंपनी रेवा फ्लोरा टिश्यू कल्चर, इसके पौधे के रिलेटेड लेकर मैं यहाँ पे आया था किसानों के बीच में। ठीक है, मैं गणेश बोंडे, आगे के लिए और अपडेट मैं आपको देता रहूँगा। नमस्ते, थैंक यू.